जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel Studywithmulendra पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे कि जिन भी स्टूडेंट ने ट्रांसफ़र प्रोसेस में भाग लिया था उनके जो कॉलेज हैं वो अलाउटेड कर दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स, जो सेकंड काउंसलिंग में जिन लोगों ने ट्रांसफ़र प्रक्रिया में भाग लिया था उनके कॉलेज अलाउटेड कर दिए गए हैं। तो ये आप इसकी वेबसाइट पर जा कर के लॉगिन कर कर लॉगिन करके वहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपको कौन सा कॉलेज ट्रांसफ़र हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। जिन भी स्टूडेंट का प्रोविजनल एडमिशन हो चुका था उनकी ये प्रक्रिया थी। और बात करते हैं हम उन स्टूडेंट की जिनका Mop up Round में कल पंजीकरण होने वाला है। तो फ्रेंड्स, उन उस, उसके बारे में भी जान लेते हैं। इन्होंने अभी से अपडेट कर दिया है और उसके लिए एक लिंक जारी किया है, उस पर चलते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपके सामने चार तारीख यानी कि चार जुलाई 2019 को mop up round merit based registration for instruction click, यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हैं जिसके अनुसार आपको Mop up Round में भाग लेना होगा। तो चलिए क्लिक करके इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेते हैं कि इन्होंने क्या कैसे क्या क्या प्रोसेस बताया है। तो चलिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन होगा उसको प्रेस कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और फ्रेंड्स, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे जिससे सभी को CITS के बारे में पता चल सके। तो चलते हैं फ्रेंड्स, क्या नोटिफिकेशन की इनकी तरफ से आया है वो सारा देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप सभी के सामने आप सभी देखते हो प्रोसेस फॉलो फिर Mop up Round. तो यहाँ पर आप सभी स्टेप वन के बारे में जान लेते हैं कैसे कैसे करना है आपको। All vacant seat will be available from mop up round. तो फ्रेंड्स, सभी खाली सीटों के लिए यहाँ पर बोला गया है Mop up Round कराया जाएगा। और सेकंड नंबर की बात करते हैं, यहाँ पर अपना नेक्स्ट है तो candidate who cleared the A I C E T दो हज़ार nineteen cut off are eligible for CITS two thousand nineteen mop up round. यानी कि यहाँ पर बोला है इन्होंने जिसने भी all India common entrance test दिया है और वो कट कट ऑफ के, के लिए एलिजिबल है, यानी कि कट, कट ऑफ जो कट ऑफ जारी करी गई है उससे ऊपर उनके नंबर हैं, तो वो इस Mop up Round में भाग ले सकते हैं। और नेक्स्ट की बात करें, यहाँ पर है candidate who have not registered for CITS 2019 counselling before can also participate in the mop up round by paying the counselling fees. तो फ्रेंड्स यहाँ पर इन्होंने बोला है जिन स्टूडेंट ने काउंसलिंग में पहले रजिस्ट्रेशन या पंजीकरण नहीं कराया था वो इस Mop up Round में पंजीकरण करा सकते हैं और फीस पे भी कर सकते हैं। इन्होंने बोला है जिन्होंने पहले काउंसलिंग में भाग नहीं लिया था किसी वजह से, तो वो इसमें भाग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और काउंसलिंग फीस पे कर सकते हैं। और बात करते हैं नेक्स्ट के candidate who भी paid the counselling fees yearly and did not get provisional admission can also appear the mop up round counselling. तो फ्रेंड्स यहाँ पर उन्होंने बोला है कि पूर्व फीस जिन स्टूडेंट ने पहले काउंसलिंग में फीस पे कर दी थी लेकिन प्रोविजनल एडमिशन नहीं ले पाए थे, तो उनके लिए भी यहाँ पर mop up round counselling available है। तो फ्रेंड्स आप सभी को इस सारी जानकारी मिल रही होगी। तो नेक्स्ट की बात करते हैं, candidate who participate in the first and second round of CITS 2019 counselling get got provisional admission can not participate in mop up round. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे और इसे आप ध्यान से पढ़ सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या आप वेबसाइट से जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने बोला लास्ट में कि जिन्होंने फर्स्ट और सेकंड राउंड में काउंसलिंग में एडमिशन ले लिया है, यानी कि उन्होंने उन्हें कॉलेज मिला है और उन्होंने प्रोविजनल एडमिशन ले लिया है, वो स्टूडेंट इसमें पार्टिसिपेट यानी कि भाग नहीं ले सकते। तो उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी है जिन्होंने इसमें प्रोविजनल एडमिशन नहीं लिया था और जिनका नंबर नहीं आया था, तो वो इसमें भाग ले सकते हैं। केवल वही स्टूडेंट ले सकते हैं जिन्होंने पहले प्रोविजनल एडमिशन नहीं कराया है। तो फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर आपकी जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो दिया गया है। आपको क्या करना है, यहाँ पर पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है और यहाँ पर आप सभी को check out the vacancies now, तो आपको सीट अवेलेबल करा दी जाएंगी, तो आपको चेक करनी है। उसके बाद लॉगिन करने के बाद आपको लॉगिन करने के बाद आपको चेक करना है probability get will be seat the N S T I या आई टॉट। तो फ्रेंड्स आपको अपनी प्रोबेबिलिटी के अनुसार लॉगिन करने के बाद चेक करना है कि आपको कौन सी वैकेंसीज कितनी कहाँ पर हैं, उस हिसाब से आपको सिलेक्ट करनी है। नेक्स्ट आपको चॉइस कर देनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, यदि फीस पे नहीं किए तो फीस पे कर दें और उसके बाद आपको swipe your choice institute of see the probability of get a seat, यानी कि अपनी पहली पसंद के अनुसार चॉइस हुई सीट को स्वेप करें। तो institute choice get automatically locked at पाँच पी एम सर्वर, यानी कि ऑटोमेटिक पाँच पी एम तक, यानी कि शाम के साढ़े पाँच बजे तक आप चॉइस अपनी स्वीप कर सकते हैं। तो इतना आपको ध्यान रखना चाहिए। और चॉइस मेड भी कैंडिडेट, आपकी जो रैंक अलाउटेड कर दी जाएगी A I C T marks scored, यानी कि आपके जो मार्क्स हैं आपके ऑल इंडिया ट्रेड में जो entrance all India common instant test में जो जो भी स्कोर आया था उसकी मेरिट के अनुसार आपको सीट अलाउटेड कर दी जाएगी। तो ये यहाँ पर बोला है रैंक पर चॉइस के अनुसार। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर अलाउटेड आपको क्या है, यहाँ पर आप सभी डेट डेट देख पा रहे होंगे। फिर आपको पाँच और छः को यहाँ पर सीट अलाउटेड कर दी जाएंगी। Check your name the list, आप मेरिट चेक कर सकते हैं ऑनलाइन कि आपका नाम आया है लिस्ट में या नहीं। फिर आपको क्या करना है, आपके पास में कोई एन एस टी आई होगा, प्रोविजनल एडमिशन जा कर के वहाँ पर करा लेना है कम्प्लीटली। तो फ्रेंड्स बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट यहाँ सेकंड Mop up Round दिया गया है जो कि आठ और नौ जुलाई को होने वाला है। तो फ्रेंड्स ये जो होगा आपका for all vacant seat behind first mop up round, यानी कि यहाँ पर अब बोला गया है इनकी तरफ से कि खाली बची हुई सीटों के लिए जो फर्स्ट राउंड के बाद जो वीक सीट खाली बचती हैं उनके लिए ये सेकंड Mop up Round होगा। तो फ्रेंड्स इसमें क्या है, vacant seat display the portal, जो भी सीट खाली बचेंगी वो डिस्प्ले कर दी जाएंगी और पोर्टल पर। Any mop up registered candidate can be go to any near nearest N S T I get admission fees available, यानी कि आपको जो भी सीट खाली बचेंगे mop up first mop up round के बाद वो डिस्प्ले कर दी जाएंगी वेबसाइट पर, और आप वहां पर अपना रजिस्ट जो भी रजिस्ट्रेशन Mop up Round में किया था वो जा कर के एडमिशन ले सकते हैं पास के नज़दीक के एन एस टी आई में। तो फिर इस आपको क्या करना है, any candidate भी has appeared the A I C T will be scored twenty marks can be registered online with counselling fees and approach the nearest N S T I provisional admission. तो फ्रेंड्स इन्होंने यहाँ पर बोला है कोई भी कैंडिडेट जिनका बीस से बीस स्कोर है, यानी कि जिन भी स्टूडेंट का बीस स्कोर है, यदि Mop up Round होने के बाद जो भी सीटें आपको डिस्प्ले की जाएंगी तो ट्वेंटी नंबर यदि आपके हैं तो आप काउंसलिंग में रजिस्टर कर सकते हैं सेकंड में और वहाँ पर फीस पे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप निराश ना हो, डोंट वरी, आपके जो नंबर कम है तो भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो आपको पहले फर्स्ट Mop up Round में हिस्सा लेना होगा, उसके बाद सेकंड में जो सीट बचे उसके लिए पास के एन एस टी आई में जाकर के एडमिशन करा लेना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप Mop up Round यहाँ पर बोला है दस तारीख को ग्यारह बारह जुलाई को mop up for I taught. तो यहाँ पर any candidate who be appeared in A I C T who was scored by twenty marks and registered online which counselling fees approach the I taught of his choice the get admission. तो अपनी चॉइस के अनुसार एडमिशन ले सकते हैं ग्यारह दस दस ग्यारह बारह में जिनके स्कोर ट्वेंटी हैं। तो friends choice get admission T I T will given provisional of admission online. तो उनका ऑनलाइन एडमिशन होगा, आपके यहाँ पर जा कर के ऑनलाइन ले सकते हैं आई टॉट के अनुसार। C I T S two thousand nineteen admission close, यानी ग्यारह जुलाई को साढ़े पाँच बजे आपके जो CITS के एडमिशन है वो क्लोज कर दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है तो परेशान ना हो, वीडियो को ध्यान से देखें क्योंकि आपको कल अच्छे से अच्छा Mop up Round में भाग ले सकें। तो सारा डाटा पढ़ना है आपको, फिर से बार बार दो तीन बार पढ़ने के बाद आपको ट्राई करना है, उसके अनुसार कॉलेज चॉइस करें। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।